rajasthan patwari भर्ती 2020 जिसके फॉर्म 20 जनवरी 2020 से लेकर 26 फरवरी 2020 तक भरे गए। तो इसके रजिस्ट्रेशन अब कंप्लीट हो चुके हैं क्योंकि आज हो चुकी है 27 फरवरी 2020। तो अब आपके मन में काफ़ी सारे सवाल होंगे और काफ़ी सारे डेटा मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कुल कितने फॉर्म भरे गए हैं और साथ ही साथ एक सीट पर कितना कंपटीशन है, मतलब एक सीट पर कितने लोगों का कंपटीशन रहने वाला है। और यहाँ पर सबसे अहम सवाल जो है कि आपकी परीक्षा कब होगी, यानी कि आपका एग्जाम जो है वो कब तक होने वाला है। तो आपके सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलने वाले हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। और अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। So without any further delay let's begin. सबसे पहली बात कि कुल कितने फॉर्म भरे गए हैं। जैसा कि आपको पता होगा कि आपके रजिस्ट्रेशन 20 जनवरी से स्टार्ट हुए थे, उसके बाद 19 फरवरी तक फॉर्म भरे जाने थे, ठीक है। तो 19 फरवरी तक फॉर्म भरे गए। उसके बाद आपका जो एक नया नोटिस आया उसमें ये बताया गया कि आपके जो फॉर्म हैं अब 26 फरवरी तक भरे जाएँगे। तो यहाँ पर डेट को 7 दिन और आगे बढ़ा दिया गया। तो 26 फरवरी तक टोटल, मैं आपको यहाँ पर एग्रीगेट नहीं बता रहा हूँ, लेकिन राउंड फिगर में अगर बात करें तो तेरह लाख अस्सी हज़ार के आसपास फॉर्म आए हैं। आप इसे राउंड फिगर में 14 लाख मान सकते हैं क्योंकि, अ, इवनिंग में और भी फॉर्म आए थे उसके बाद। तो आप लगभग ये मान लें कि आपके 14 लाख फॉर्म के आसपास भरे गए हैं पटवारी भर्ती 2020 के लिए। और वैकेंसी कितनी है? वैकेंसी है 4421। ये है टोटल वैकेंसी इस बार की। अब बात कर लेते हैं कि एक सीट पर कितना कंपटीशन रहने वाला है। तो आपके सामने यहाँ पर डेटा है पूरा। 14 लाख को अगर आप डिवाइड करते हैं 44 एंड टू वन से, तो यहाँ पर एक सीट पर कंपटीशन आता है लगभग 325 के आसपास, ठीक है। ये राउंड फिगर में मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि एक सीट पर 300 से ऊपर कंपटीशन रहने वाला है। ये बात आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा। अब बारी आती है Exam date की कि आपका एग्जाम कब तक होगा। तो काफ़ी सारे यूट्यूब चैनल पर मैंने ये देखा है कि लोग बता रहे हैं कि आपका एग्जाम अप्रैल या मई में होगा, तो ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। ये बात आप अभी से लिख लेना चाहे। जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है वो होगा अगस्त या फिर इसके बाद में, ठीक है। मई और जून में भी आपके एग्ज़ाम होने के कोई चांसेस नहीं है। अब चाहे आपको ये बात सही लगे या गलत, लेकिन ये कंफर्म है, आप इसको लिख लेना। तो आपका एग्ज़ाम जो है वो अगस्त या फिर अगस्त के लास्ट तक या फिर अगस्त से भी आगे जा सकता है, सितंबर या अक्टूबर तक आपका एग्ज़ाम जा सकता है। इसके अलावा आ, कुछ स्टूडेंट पूछ रहे थे कि आ, सर इसका जो फॉर्म है वो हम कब एडिट कर पाएँगे। तो 26 फरवरी तक आपके फॉर्म भरे गए हैं। इसके बाद से ही यानी कि आज से 27 फरवरी से आप इसका फॉर्म एडिट कर सकते हो, लिंक एक्टिव हो चुका है। इसके साथ ही साथ आप इसका जो फॉर्म है वो 4 मार्च तक एडिट कर पाओगे। लास्ट डेट है 4 मार्च, ठीक है। तो आपके पास 7 से 8 दिन है फॉर्म को एडिट करने के लिए। अगर आपको नहीं पता है कि फॉर्म को एडिट किस तरह से करना है तो मैं आपके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूँगा जिसमें मैं आपको पूरी डिटेल्स दे दूँगा। तो आप अपने मोबाइल से ही खुद फॉर्म को एडिट कर सकते हो, ठीक है। आपको ई मित्र वाले के पास जाने की भी ज़रूरत नहीं होगी। तो इसके लिए ज़रूरी है कि वीडियो पर अच्छा रिस्पॉन्स आए।
वीडियो पर अच्छा रिस्पॉन्स लाने के लिए आपको वीडियो को लाइक और शेयर करना होगा, तभी वीडियो पर अच्छा रिस्पॉन्स आएगा और मैं आपके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। आप अपने मोबाइल से ही फॉर्म को एडिट कर सकते हो, जो भी गलती है, चाहे वो नाम में हो, डेट ऑफ बर्थ में हो, कोई भी गलती हो आपके फॉर्म के अंदर, उसे आप अपने मोबाइल से ही एडिट कर पाओगे। तो ये थे आपके कुछ इंपॉर्टेंट सवाल जिनके जवाब देना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि बार बार कमेंट्स आ रहे थे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.